नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि प्रधानमंत्री मानधन स्कीम के अंदर आप किस तरह से तीन हज़ार रुपये हर महीने या छत्तीस हज़ार रुपये हर साल की स्कीम के लिए घर बैठे आवेदन कर सकते हैं अपने फ़ोन पर या अपने मोबाइल पर सिर्फ दो मिनट के अंदर। जी हाँ, हमने आपको बोला था कि हम आपको इस स्कीम के अंदर ऑनलाइन आवेदन करने की जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में पूरी डिटेल इसी टॉपिक पर रहने वाली है। आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि आप किस तरह से हर महीने तीन हज़ार रुपये की मासिक Pension या हर साल के छत्तीस हज़ार रुपये की Pension के लिए Apply कर सकते हैं अपने घर बैठे। तो उसके लिए आपको करना है कि अपने गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए, चाहे अपने फ़ोन पर चाहे अपने कंप्यूटर पर, और वहाँ पर आपको लिखना है मानधन डॉट इन। ठीक है, मानधन डॉट इन जैसे आप लिखेंगे तो जो भी पहला ऑप्शन आएगा उसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद तो देखिए इस तरह का एक पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको तीन स्कीमें जो कि मानधन योजना के अंदर तीन स्कीमें हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, तीनों स्कीमें यहाँ पर आपको दिख जाएगी। अब सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको ये पता करना है कि आप इनमें से किस योजना के अंदर आते हैं। तो दोस्तों आप ये कैसे पता करेंगे, आप इनमें से किसी भी योजना के ऊपर, स्कीम के ऊपर पहले क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं पहले नंबर के इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर इसकी eligibility यानी कि योग्यता दिख जाएगी। तो योग्यता में आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि आप इनके अंदर योग्य हैं या नहीं। तो तीनों पर ही आप टच करके देख लीजिएगा और जिस भी स्कीम के अंदर आप योग्य होते हैं उस स्कीम के अंदर आप इसमें Apply कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर पैसे जमा करना और जो Pension मिलेगी सभी बराबर है, किसी में कम ज़्यादा नहीं है। तो आप किसी भी स्कीम के अंदर आवेदन कर सकते हैं जिसके अंदर आप योग्य होते हैं। तो दोस्तों जब आप इसमें पता कर लें कि आप किस योजना के अंदर आते हैं तो आपको उस स्कीम के ऊपर क्लिक करना है और नीचे जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ये ग्रीन कलर का कि Apply करने का। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलेंगे। पहला ऑप्शन है सेल्फ, मतलब खुद से करने के लिए, और दूसरा है सीएससी सेंटर के लिए। दोस्तों मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप नज़दीकी सीएससी सेंटर में जाकर Apply कीजिए, क्योंकि वहाँ से गलतियाँ होने के चांसेस कम होंगे। और यहाँ पर भी यही बताया गया है इस वेबसाइट पे भी कि आप नज़दीकी सीएससी सेंटर जो कॉमन सर्विस सेंटर होते हैं वहाँ पर जाकर Apply कीजिए। लेकिन अगर आप घर से करना चाहते हैं तो उसमें आपको ये पहले नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा और आप अपने फ़ोन को तैयार रखिए और आपको वो वाला मोबाइल नंबर इस्तेमाल करना होगा यहाँ पर जो आपके आधार कार्ड और बैंक के साथ में लिंक हो। तो ये पहले नंबर के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर आपको डालना होगा अपना मोबाइल नंबर जो आपके बैंक और आधार कार्ड के साथ लिंक है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और उसके ऊपर ओटीपी आएगा और वो ओटीपी हमको यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो दोस्तों ओटीपी डालने के बाद इस तरह का एक पेज खुल जाएगा, मतलब कि अब यहाँ पर आप रजिस्टर्ड हो चुके हैं। अब आपको Apply करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर देखिए ऊपर आपको तीन लाइनें नज़र आ रही हैं। इन तीन लाइनों के ऊपर आपको क्लिक करना है और पहले नंबर का ऑप्शन जो है ये एनरोलमेंट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन स्कीमें जो मैंने आपको बताई वो तीनों स्कीमें यहाँ पर आपको दिख रही होगी। तो आपने देख ही लिया होगा कि आप किस स्कीम के अंदर आते हैं, तो आपको उसी स्कीम के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, मैं यहाँ पर नीचे क्लिक कर देता हूँ।
ओके, तो आप जिस भी स्कीम के अंदर आते हैं आपको वो स्कीम क्लिक कर लेनी है और उसके बाद एक छोटा सा फॉर्म खुल जाएगा, वो फॉर्म आपको ठीक ठीक भर लेना है, जिसके अंदर आपसे पूछा जाएगा आपका आधार नंबर, आपका नाम, ठीक है, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। मोबाइल नंबर आपको वही डालना है जो अभी आपने लॉगिन किया है ओटीपी डालकर। मोबाइल नंबर डालना है, आपको अपनी एक ईमेल आईडी डालनी है, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ चुन लेनी है। जो भी आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है वो सारी चीज़ें आपको ठीक ठीक यहाँ पर भर लेनी है। उसके बाद पिन कोड, आपका एड्रेस वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर भरना है। और अगर इसमें देखिए एक ऑप्शन भी है कि आप किसी और आ, किसी Pension scheme या किसी के अंदर आप हैं, अगर हैं तो आपको यहाँ पर बिल्कुल क्लियर यहाँ पे देना है, यस या नो पर क्लिक करना है, ठीक है। नीचे आपको जितने भी ऑप्शन पूछे जा रहे हैं यहाँ पर आपको सब पे क्लिक करना है और ये फॉर्म यहाँ पर टच करके आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फिर इसके बाद आपसे पूछी जाएगी आपकी बैंक डिटेल। तो दोस्तों यहाँ पर बैंक डिटेल जब आप कंप्लीट भर देंगे, बैंक डिटेल आपको ठीक ठीक भरनी है, जो भी आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स है। डिटेल डालने के बाद आपको उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन के बाद क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर अकाउंट बन जाएगा और आपको एक Pension नंबर इशू कर दिया जाएगा। आप उस Pension नंबर को यहाँ से प्रिंट भी करके रख सकते हैं अपने पास, या उसको आप लिख के भी रख सकते हैं, जो आपके फ्यूचर रेफरेंस के लिए वो काम आने वाला होगा। दोस्तों यहाँ पर आपसे एक ऑप्शन भी पूछा जाएगा कि उसके अंदर आप मंथली या छः महीने में या तीन महीने में कब आप पैसा कटाना चाहते हैं, तो वो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसी हिसाब से आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक पे, पेमेंट यहाँ पर कटती रहेगी, जो भी पचपन रुपये या दो सौ रुपये जिसके अंदर भी आप आते होंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप घर बैठे Online apply कर सकते हैं प्रधानमंत्री मानधन स्कीम के अंदर। और यहाँ पर जो आपको हर महीने तीन हज़ार Pension या सालाना छत्तीस हज़ार रुपये का जो लाभ मिलेगा, इस तरह से आप ले सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको जानकारी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।